नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
वीर शहीद सिद्धू कान्हू को सीएम Hemant ने किया नमन। हुल दिवस के मौके पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन साहेबगंज जिला के भोगनाडीह में अमर शहीद सिद्धू कान्हू समेत अन्य शहीदों को नमन किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि आदिवासी समाज शुरू से ही अपनी हक की लड़ाई लड़ता रहा है, जिसका जीता जागता उदाहरण भोगनाडीह से प्राप्त होता है, जहां के अमर वीर शहीद सिद्धू कान्हू ने अंग्रेजों से आदिवासी समाज के हितों की रक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दी। बता दें, सीएम सोरेन ने कहा कि आदिवासी समाज ने देश में अपनी अलग पहचान बनाई है। इतिहास के अनेकों कहानियों में उन्होंने अपना प्रमुख छाप छोड़ा है। आदिवासी समुदाय ने समाज के प्रति कर्तव्य का पालन कर अपनी अलग स्थान बनाई है। यह समाज जल, जंगल और जमीन को बचाने में अपनी प्रमुख भूमिका निभाता रहा है। Jharkhand में पूर्वी पश्चिमी टर्फ लाइन के असर से आने वाले तीन दिन तक कुछ जगहों पर भारी और कई अन्य इलाके में हल्की बारिश के आसार हैं। बुधवार को देर रात तक राज्य के उत्तरी एवं मध्य भाग में कुछ स्थान पर भारी और कहीं-कहीं हल्की बारिश हुई। एक जुलाई को संताल परगना के छह जिले और दक्षिणी पश्चिमी भाग में गुमला, सिमडेगा, चाईबासा जिला में कुछ जगहों पर भारी बारिश के आसार हैं। मौसम केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि अगले मानसून के और सक्रिय होने से राज्य में बारिश के अनुकूल होगा और धीरे-धीरे बारिश का दायरा बढ़ेगा। इंटर कॉमर्स आर्ट्स रिजल्ट घोषित। Jharkhand एकेडमी काउंसिल ने इंटर कॉमर्स और कला संकाय का परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया है। इंटर वोकेशनल विषय परिणाम भी जारी कर दिया गया है। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने गुरुवार को परीक्षा परिणाम जारी किया। इस मौके पर काउंसिल के चेयरमैन डॉक्टर अनिल महतो और सचिव महीप कुमार सिंह भी मौजूद थे। शिक्षा मंत्री ने ऑनलाइन इस परिणाम को जारी करते हुए सभी सफल छात्रों को बधाई दी। मालूम हो कि 21 जून को Jharkhand बोर्ड की ओर से दसवीं और इंटर साइंस का परिणाम जारी किया गया था। Jharkhand में तेजी से बढ़ रहा कोरोना। स्वास्थ्य विभाग ने कोरोना के बढ़ते केस को देखते हुए सभी जिलों को अलर्ट करते हुए इसके संक्रमण की रोकथाम को लेकर आवश्यक उपाय करने को कहा है। विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने सभी उपायुक्तों को पत्र भेजकर कोरोना की जांच तथा टीकाकरण की गति बढ़ाने के भी निर्देश दिए हैं। बता दें, अपर मुख्य सचिव ने उपायुक्तों से जून माह में बढ़ते केस व साप्ताहिक संक्रमण की दर की जानकारी लेते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी गाइडलाइन का सख्ती से अनुपालन कराने को कहा। उन्होंने सभी उपायुक्तों को संक्रमित की समय पर पहचान करने, उसे आइसोलेट करने तथा टीकाकरण करने पर जोर दिया है।
पीएम मोदी के हाथों मिला Jharkhand को पुरस्कार। राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कारों के तहत सर्विस स्माइल इंटरप्राइजेज श्रेणी में सेफ रिस्क कंपनी को पहला स्थान मिला है। कंपनी के चार निदेशकों में से एक Jharkhand के भी हैं। बता दें, कंपनी की स्थापना काल से निदेशक अशोक कुमार मिश्रा, संदीप घटक एवं सुमित मोहंती रहे हैं और उनकी देखरेख में कंपनी ने दिनों दिन मजबूती प्राप्त की। कंपनी की ओर से सुमित मोहंती ने गुरुवार को प्रधानमंत्री के हाथों पुरस्कार प्राप्त किया। इस कंपनी के कार्यालय भुवनेश्वर, मुंबई, कोलकाता, गुवाहाटी, रांची, जमशेदपुर, पटना, रायपुर और आदि शहरों में है और वर्तमान में यह कंपनी सौ से अधिक कारपोरेट कंपनियों एवं राज्य सरकारों के साथ काम कर रही है। तीन महीने बंद रहेगा पलामू का बेतला नेशनल पार्क। मानसून के आगमन के साथ ही वन्य जीवों का प्रजनन काल शुरू हो जाता है। इस दौरान सुरक्षा और संवर्धन को ध्यान में रखते हुए देश भर के नेशनल पार्क बंद कर दिए जाते हैं। बता दें, पलामू टाइगर रिजर्व के तहत बेतला नेशनल पार्क भी बंद होने जा रहा है। एक जुलाई से तीस सितंबर तक बंद रहेगा। एक अक्टूबर से पर्यटकों के लिए खोला जाएगा। मानसून का मौसम वन्य जीवों का प्रजनन काल होता है। इस दौरान उन्हें शांति और सुरक्षा की जरूरत होती है। पार्कों में पर्यटकों की गतिविधियों से वन्य जीवों की शांति भंग होती है और वे परेशान महसूस करते हैं। आर्ट्स में खूंटी और कॉमर्स में जामताड़ा जिला आगे। आर्ट्स और कॉमर्स रिजल्ट में जिला का परफॉर्मेंस की बात करें तो आर्ट्स में खूंटी जिला सबसे आगे रहा है। यहाँ का रिजल्ट निन्यानवे पॉइंट दो सात फीसदी रहा है। वहीं कॉमर्स में जामताड़ा आगे है, यहाँ का रिजल्ट अंठानवे पॉइंट एक आठ फीसदी रहा है। आर्ट्स में टॉप पाँच जिलों की बात करें तो खूंटी के बाद लोहरदगा, सिमडेगा, हजारीबाग और गुमला शामिल हैं। वहीं कॉमर्स के शीर्ष पाँच जिले में जामताड़ा, लोहरदगा, लातेहार, हजारीबाग और कोडरमा के नाम शामिल हैं। सीएम Hemant माइनिंग लीज मामले की अगली सुनवाई पाँच जुलाई को। Jharkhand हाईकोर्ट में गुरुवार को सीएम हेमंत सोरेन के करीबियों के सेल कंपनियों में निवेश और अनगढ़ा में माइनिंग लीज आवंटन मामले में जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। इस दौरान वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल और महाधिवक्ता ने अपना अपना पक्ष रखा। बता दें, कपिल सिब्बल ने अपना पक्ष रखने के लिए समय की मांग की, जिस पर हाई कोर्ट ने सुनवाई की अगली तारीख पाँच जुलाई दो हज़ार बाईस निर्धारित की है। गुरुवार को Jharkhand हाई कोर्ट में इस मामले की सुनवाई हुई। जेबीवीएनएल एमडी ने डीवीसी सीएमडी को लिखा पत्र। डीवीसी कमांड एरिया के सात जिलों में पिछले दो दिनों से बिजली संकट गहराया हुआ है। मांग के अनुरूप आधी बिजली भी नहीं दी जा रही है। बता दें, डीवीसी कमांड एरिया के धनबाद, बोकारो, गिरिडीह, रामगढ़, हजारीबाग, चतरा और कोडरमा में औसतन आठ से दस घंटे तक ही बिजली दी जा रही है। स्थिति देख Jharkhand बिजली वितरण निगम के एमडी अविनाश कुमार ने डीवीसी को चेयरमैन से बात भी की, साथ ही एक पत्र भी भेजा है।
एमडी ने पत्र में लिखा है कि पिछले दो दिनों से डीवीसी कमांड एरिया के जिलों में 12 से 14 घंटे तक बिजली की कटौती की जा रही है। डीवीसी अधिकारियों ने कारण बताया है कि कोडरमा थर्मल पावर प्लांट की एक यूनिट बंद हो गई है, जिसके कारण यह हो रहा है। आईडीबीआई में एसओ के 226 पदों पर करे आवेदन। आईडीबीआई ने स्पेशलिस्ट ऑफिसर के 226 पदों पर भर्ती के नोटिफिकेशन जारी किया है। इस बहाली के तहत विभिन्न विभागों में मैनेजर के बयासी पद, जनरल मैनेजर के 111 पद और डिप्टी जनरल मैनेजर के 33 पदों पर भर्ती की जाएगी। मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से संबंधित विषय में न्यूनतम 60 प्रतिशत अंकों के साथ बैचलर डिग्री होना चाहिए। इस बारे में विस्तृत जानकारी अधिसूचना से देख सकते हैं। रांची से निर्मला भगत बने जिला परिषद अध्यक्ष। रांची में कल हुए जिला परिषद अध्यक्ष व उपाध्यक्ष चुनाव में आजसू समर्थित उम्मीदवारों का कब्जा रहा। बता दें, निर्मला भगत अध्यक्ष व बीना चौधरी उपाध्यक्ष चुनी गई। कल जिला परिषद भवन में दिन के 11 बजे सभी जिला परिषद सदस्यों को शपथ दिलाई गई। फिर अध्यक्ष पद के लिए चुनाव हुआ। इसमें आजसू समर्थित उम्मीदवार निर्मला भगत ने भाजपा समर्थित उम्मीदवार हिंदिया को 24 वोट से हराया। Jharkhand के हाई स्कूलों में होगी शिक्षकों की नियुक्ति। Jharkhand के हाई स्कूलों में छः वर्ष बाद शिक्षकों की नियुक्ति होगी। विधि विभाग ने इस पर अपनी मुहर लगा दी है। पिछली शिक्षक नियुक्ति पर सुप्रीम कोर्ट के फैसला के पूर्व नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जा सकती है। इसके लिए पिछली नियुक्ति प्रक्रिया के तहत सफल अभ्यर्थियों के अनुशंसित पदों को छोड़ दिया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसे लेकर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग से जानकारी मांगी है। राज्य में छह साल बाद हाई स्कूल में शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। सीएम Hemant ने फॉसिल्स को संरक्षित रखने की दी सौगात। संताल परगना के दौरे पर आए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गुरुवार को साहेबगंज के मांडरो स्थित अति प्राचीन फॉसिल्स पार्क तथा फॉसिल्स म्यूजियम सह ऑडिटोरियम का उद्घाटन कर संताल वासियों को एक नायाब तोहफा दिया है। यह फॉसिल्स पार्क जहां सैलानियों के आकर्षक का केंद्र होगा, वहीं भूगर्भ शास्त्रियों, विद्यार्थियों और शोधकर्ताओं को शोध में काफ़ी सहूलियत होगी। इस दौरान मुख्यमंत्री ने फॉसिल्स पार्क का भ्रमण भी किया। बोकारो चास बैंक डकैती के चार मुजरिम गिरफ्तार। चास के इंडियन बैंक में कल दोपहर एक बजे हुई डकैती को बोकारो पुलिस ने 24 घंटे के अंदर उद्भेदन कर दिया है। बोकारो एसपी ने इस केस की जांच के लिए एसआईटी का गठन किया था। इस एसआईटी ने डकैती में शामिल छह में से चार अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया है। उनके पास से बैंक से लूटे गए बीस लाख चौहत्तर हजार रुपये, तीन पिस्टल, एक कट्टा, सत्रह कारतूस, डकैती में इस्तेमाल बाइक और हेलमेट जब्त किया गया है। गिरफ्तार जितेंद्र सिंह बिहार के नालंदा जिले के लहरिया का रहने वाला है। वहीं इस डकैती का मास्टरमाइंड था।
देवघर एयरपोर्ट का उद्घाटन करने के बाद बाबा के दर्शन करेंगे पीएम मोदी। बाबा नगरी देवघर में 12 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे की रूपरेखा तैयार करने और मिनट टू मिनट कार्यक्रम बनाने के लिए गुरुवार को जिले में हाई लेवल मीटिंग की गई। पीएम के आगमन को लेकर Jharkhand के कई वरीय अधिकारी देवघर पहुँचे हुए हैं। दरअसल पीएम 12 जुलाई को देवघर एयरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे। ऐसे में देवघर एयरपोर्ट परिसर में हाई लेवल मीटिंग आयोजित की गई। मिली जानकारी के अनुसार इस मीटिंग में Jharkhand के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, डीजीपी नीरज सिन्हा, अन्य पदाधिकारी मौजूद थे। देवघर मेले को लेकर पुलिस बलों को दी जा रही विशेष ट्रेनिंग। कोरोना के कारण पिछले दो वर्षों से देवघर में श्रावणी मेले का आयोजन नहीं हो पा रहा था, लेकिन इस बार कोविड 19 संक्रमण की रफ्तार धीमी होने के कारण रियायत मिली है और इस बार श्रावणी मेले का आयोजन किया जा रहा है। इसके मद्देनजर प्रशासन ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। उम्मीद जताई जा रही है कि इस वर्ष काफ़ी संख्या में बाबा के दरबार में श्रद्धालु पहुंचेंगे। बता दें, देवघर श्रावणी मेले के मद्देनजर नए थाना टीओपी के साथ साथ सादे लिबाज में सुरक्षाकर्मी रखने के निर्देश Jharkhand पुलिस मुख्यालय की तरफ से दिया गया है। पलामू से टीएसपीसी का उग्रवादी गिरफ्तार। Jharkhand पुलिस को मंगलवार रात एक बड़ी कामयाबी मिली है। राज्य के पलामू जिले में देर रात पुलिस के एक विशेष दल ने 14 वर्षों से फरार प्रतिबंधित तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी टीएसपीसी के एक इकसठ वर्षीय उग्रवादी को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए उग्रवादी को इससे पहले भी पकड़ने के लिए कई अभियान चलाए गए थे। पुलिस ने इसकी जानकारी दी है। पेट्रोल सब्सिडी लेने से पीछे हट रहे लाभुक। Jharkhand के Hemant सरकार की पेट्रोल सब्सिडी योजना लोगों को रास नहीं आ रही है। स्थिति यह है कि लोग इस सब्सिडी को लेने से पीछे हट रहे हैं। इस साल 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पेट्रोल सब्सिडी योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत राशन कार्ड धारियों को पेट्रोल की कीमत में प्रति लीटर पच्चीस रुपये की सब्सिडी देने की प्रावधान था। ये व्यक्ति प्रति 10 लीटर पेट्रोल सब्सिडी ले सकता है। बता दें, योजना की तैयारी अधिकारियों ने कर रखी थी और जैसे ही मुख्यमंत्री ने बटन दबाकर योजना का आरंभ किया, जिले के लगभग आठ हजार लोगों के खाते में प्रति व्यक्ति दो सौ पचास रुपये चले गए थे। खूंटी के एक लाख किसानों को रबी फसल से जोड़ने का लक्ष्य। कृषि, मत्स्य, उद्यान एवं पशुपालन की समीक्षा करते हुए योजनाओं को गति देने के उद्देश्य से डीसी शशि रंजन ने संबंधित विभागों के अधिकारियों के संग बैठक की। पीएम किसान योजना की समीक्षा करते हुए डीसी ने जिला के सभी निबंधित किसानों को केसीसी से आच्छादित करने का निर्देश दिया। इसके लिए उन्होंने सभी प्रखंड कृषि पदाधिकारी, प्रखंड तकनीकी प्रबंधक, सहायक तकनीकी प्रबंधक, जनसेवक एवं किसान मित्र को माध्यम बनकर योजना का लाभ कृषकों तक पहुंचाने का निर्देश दिया।
खूंटी से कबड्डी खिलाड़ी गढ़वा के लिए रवाना। खूंटी सीनियर कबड्डी की टीम गुरुवार को गढ़वा रवाना हो गई। राज्य स्तरीय सीनियर कबड्डी प्रतियोगिता गढ़वा में एक से तीन जुलाई तक होगी, जिसमें खूंटी जिला के बालक और बालिका दोनों टीम भाग ले रहे हैं। बता दें, खिलाड़ियों का नेतृत्व कबड्डी एसोसिएशन ऑफ खूंटी के अध्यक्ष शिव कुमार महतो और सचिव सुमित कुमार कर रहे हैं। बता दें, अभी हाल ही में खूंटी की राखी कुमारी उत्तराखंड से राष्ट्रीय सब जूनियर कबड्डी में हिस्सा लेकर वापस लौटी है। सर्वजन पेंशन के लिए रांची जिला में घर घर होगा सर्वे। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने कहा है कि जिला में एक भी योग्य वृद्ध, दिव्यांग एवं निराश्रित महिला सर्वजन पेंशन लाभ योजना से वंचित नहीं रहे। इसके लिए हर घर का सेविका, सहायिका और बीएलओ की ओर से सर्वे का काम होगा। उपायुक्त ने बुधवार को आभासी बैठक कर संबंधित अधिकारियों को कई निर्देश दिए। धन्यवाद।